जय Hind friends, welcome back to my channel. तो आज मैं वीडियो लेके आया हूँ PIQ के ऊपर। तो यहाँ पे थोड़ा सा ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि जो PIQ होती है वो जो सर्विंग सोल्जर्स होते हैं उनके लिए थोड़ी सी अलग होती है, कुछ चीज़ें और ऐड ऑन होती है इसके अंदर, ठीक है। तो मैं वो आपको बता देता हूँ इसमें क्या क्या चीज़ें ऐड ऑन्स होती हैं और कहाँ से आपको ये वाली PIQ मिल जाएगी। ये PIQ मैं telegram channel पे पोस्ट कर दूँगा, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में जाके। और वन मोर थिंग, अगर कोई चाहता है कि अपने इंटरव्यू का असेसमेंट करवाना या काउंसलिंग करवाना अपने SSB की, तो उसके लिए वो इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको आपकी काउंसलिंग कर दी जाएंगी, बट ये पेड काउंसलिंग्स होंगी जिसमें आपके जो भी डाउट्स हैं आप वो पूरे SSB के बारे में पूछ सकते हैं। यहाँ पे हम आपके इंटरव्यू के बारे में डिस्कस करेंगे, आपके इंटरव्यू में कैसे क्वेश्चंस आने वाले हैं या आपको कैसे क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जा सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इसके लिए आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करके आ सकते हैं। चलिए फिर विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम मैं स्टार्ट करता हूँ PIQ के लिए। तो देखिए, जो PIQ का स्टार्टिंग का फॉर्मेट होता है, दो पेजेस तो सेम होते हैं, जो सर्विस एंट्री में भी होता है और जो नॉर्मल सिविल एंट्रीज में भी होती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कैपिटल में अपना नाम लिखना है, तो जो आपका नाम होगा वो आप कैपिटल में लिख देंगे यहाँ पे, ठीक है। इसके बाद आपके फादर्स फादर का नाम है, यहाँ पे जो फादर्स नेम होगा वो आप रनिंग में भी लिख सकते हैं, कैपिटल में भी फादर का नाम आप लिख सकते हैं, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, ओके। बट uh, मेरी तरफ से यही सजेशन हुआ कि इसको आप कैपिटल में ही लिखिए, ठीक है। जो फादर्स नेम होगा ये यहाँ पे लिखिए। प्लेस ऑफ मैक्सिमम रेसिडेंस, जहाँ आप जहाँ सबसे ज़्यादा दिन रहे हो वो लिखना है यहाँ पे, उसकी पॉपुलेशन वो लिखना और ये पक्का प्रैक्टिस करके जाना बिकॉज आपको वहाँ पे याद नहीं आएगा या सारी डाटा एडिक्वेट नहीं होंगी, आपके पास सेलफोन नहीं होंगे, अप्रॉक्सीमेट डाटा भी नहीं वहाँ भर पाओगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है प्लेस ऑफ प्रेजेंट रेसिडेंस, ये होगी आपकी यूनिट की एड्रेस, ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और है यहाँ पे, नेम इन कैपिटल में जो आप नाम लिख रहे हो ना, इस नाम के दौरान क्या करना है, आपने अपना रैंक मेंशन करना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे आपने रैंक मेंशन करना है, रैंक के साथ आपने अपना नेम लिखना है, ठीक है। Okay, place of permanent residence, तो जहाँ पे आप परमानेंटली रह रहे हैं उस चीज़ को यहाँ मेंशन करना है। और इसके साथ में अपने जो पॉपुलेशन है वो पॉपुलेशन यहाँ पे बतानी है। और साथ में क्या चीज़ है, वहाँ पे अगर कोई डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स है तो उसके बारे में बताना है, हाँ भाई यहाँ पे मेरे में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर है, ठीक है। आप जिस स्टेट और जहाँ से बिलोंग करते हो आप वो उसके बारे में यहाँ पे लिख दिया आपने। रिलीजन कास्ट क्या है आपका, जो भी है जनरल है, जो भी है वो चीज़ें वो लिख दोगे आप वहाँ पे, ठीक है। सॉरी रिलीजन यहाँ पे लिखा आपने, आपकी रिलीजन मतलब सॉरी मैंने का, कास्ट लिखना था यहाँ पे, जो भी आपकी कास्ट है आपने वो यहाँ पे बता दी। उसके बाद आप S C S C O B C general जो भी हैं वो बता देंगे यहाँ पे। आपकी मदर टंग क्या है वो बताएंगे आप यहाँ पे। डेट ऑफ बर्थ आपका क्या है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है यहाँ मेंशन कर देंगे आप 94 95 के साथ जो भी आपके डेट होंगे एक चार उन्नीस सौ चौरानवे, ठीक है। मैरिड हो, सिंगल हो, विडो हो, तो यहाँ पे अगर आप सिंगल हो तो सिंगल लिख देना, मैरिड हो तो मैरिड लिख देना, जो भी है यहाँ पे डिटेल्स आप लिख सकते हैं, ठीक है। अगर फादर अलाइव्ड हैं तो फादर पेरेंट्स हैं तो पेरेंट्स में बस सीधे येस कर देना, नहीं है तो यहाँ पे भाई जो भी लिखी हुई कार्रवाई है उसके हिसाब से मेंशन कर देना, ठीक है। ओके, उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे आपके फादर का आ जाएगा, उनका ऑक्यूपेशन आ जाएगा, मंथली इनकम। अगर अगर वो फार्मर हैं तो यहाँ पे आप अप्रॉक्सीमेट पक्का लिखना कि सैलरी कितनी हुई, सैलरी के बाद अप्रॉक्सीमेट लिखना है आपने। फाइव थाउजेंड लिख रहे हो आप तो फाइव थाउजेंड के बाद अप्रॉक्स पक्का लिखना, क्योंकि वो फिक्स सैलरी नहीं होती कि वो उतनी ही सैलरी उनको पक्का मिले, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है आपने, उनके सैलरी के बारे में पक्का यहाँ पे बता देना है अप्रॉक्सीमेट के साथ। मदर की अगर सैलरी है तो सैलरी है, नहीं तो फिर ये इस जगह को नील कर देना। नील डैश करने का मतलब नील है वो जगह, ठीक है। उसके बाद गार्जियन के बारे में है, अगर जैसे जिसका जो रिक्वायरमेंट है उस हिसाब से, एल्डर ब्रदर एल्डर सिस्टर जो भी है, ये पूरी कहानी यहाँ पे आप मेंशन कर देना। सैलरी किसी के अर्निंग है तो अर्निंग है, नहीं तो फिर ये डैश कर देना वहाँ पे, ठीक है। इसके बाद चलते हैं हम एजुकेशन के ऊपर। यहाँ पे एजुकेशन में आपकी चीज़ें लिखी पड़ी हैं, फुल नेम ऑफ इंस्टीट्यूशन, कहाँ से पढ़ाई करी आपने, आ, कौन सी बोर्ड यूनिवर्सिटी थी, ईयर कौन से साल में पास किया आपने, कौन से डिवीज़न थे, मार्क्स का परसेंटेज कितना है, मीडियम इंस्ट्रक्शन क्या था, ठीक है। बोर्डर थे, डे स्कॉलर थे, तो मैक्सिमम लोग तो डे स्कॉलर रहेंगे, अगर कोई बोर्डिंग में रहा तो उसने लिख देना है कि भाई बोर्डर था मैं, ठीक है। और साथ में यहाँ पे क्या चीज़ें हैं, यहाँ पे आपकी जो अगर कोई आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट है ना तो उसको मेंशन करना है। अगर आपने कोई पढ़ाई के दौरान में कोई भी मैचेस जीते हैं या किसी चीज़ में आपने टॉप किया तो उनके बारे में यहाँ पे आपने बताना है, ठीक है। ओके, सेम टेन प्लस टू की कहानी है। ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन में भी लोग यार ये कहते हैं कि सर आ, मैं पहले आ, क्या पढ़ के आया था, नहीं पढ़ के आया था, तो जो भी आपने पहले पढ़ाई करी है वो यहाँ पे लिखिए। जैसे आप मानिए बीएससी आपने सेकेंड ईयर पढ़ के छोड़ा था, ठीक है, तो अगर मानिए आपने बीएससी सेकेंड ईयर पढ़ के छोड़ा तो बीएससी के साथ सेकेंड ईयर लिख दो यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद बोर्डर थे, डे स्कॉलर थे, जो भी राम कहानी पूरी राम कहानी आपने यहाँ पे लिख दी, ठीक है। अगर आपकी कंप्लीट नहीं हुई, दोबारा से कर रहे हो तो ये पोस्ट को कट करना है यहाँ पे, बस ग्रेजुएशन रहने देना आप यहाँ पे। ग्रेजुएशन के बारे में आप मेंशन कर देना कि अभी क्या ग्रेजुएशन है, जैसे आप बीए कर रहे हो तो बीए परसुइंग है, ठीक है, परसुइंग यहाँ लिख देना, ठीक है। उसके बाद क्या है बोर्ड डे, जो भी सेम कॉलम आप लोगों को पता है, दिख रहा है, वो चीज़ क्लियर है यहाँ पे। इसके बाद आपकी जो सर्विस है उसके बारे में यहाँ पे कौन आ, कितने ईयर कितने मंथ होंगे, ठीक है। हाइट है, वेट है, वेट किलोग्राम्स में लिखना है। तो जो आ, आपकी जो यूनिट्स पीछे दी हुई, जैसे मीटर दिया हो तो मीटर में लिखना, सेंटीमीटर में वहाँ नहीं लिख देना। इन सब चीज़ों का ध्यान रखना, ये चीज़ें कोई बताता नहीं है, इसलिए मैं आपको इंडिकेट करने के लिए वीडियो लेके आया था कि आपको चीज़ें समझ में आए। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो पक्का लाइक करिएगा, शेयर करिएगा जो पहली बार देख रहे हैं वो, ठीक है। प्रेजेंट ऑक्यूपेशन क्या है, सर्विंग है, सर्विंग इन इंडियन आर्मी, कहाँ पे सर्व कर रहे हैं वो मेंशन करना है, आर्मी, नेवी, एयरफोर्स जो भी। एनसीसी ट्रेनिंग करिए तो येस, नहीं करी तो नो, अगर करी है तो फिर यहाँ पे सारी डिटेल्स जो है वो डिटेल, अगर नहीं है तो फिर ऐसे डैश करते हुए चले आना है, ठीक है। स्पोर्ट्स एंड गेम्स का है, अगर है तो ठीक है, नहीं तो ऐसे डैश करते हुए चले आना है, ठीक है। तो सारा ने कुछ ना कुछ स्पोर्ट्स गेम खेला होगा, एक्सेप्शन नहीं होगा कि जो नहीं होगा। अच्छा चलिए, अभी बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ आई यहाँ पे, हॉबीज़ और इंटरेस्ट। बहुत बंदों की डाउट होती है कि सर हॉबीज़ में क्या लिखना है, इंटरेस्ट में क्या लिखना है, मतलब लाइक परेशान है। तो सबसे बड़ी बात क्या है ना कि फौजियों में बहुत कम में हॉबीज़ और इंटरेस्ट चीज़ें देखी जाती हैं। हॉबी क्या होती है, जो आप डेली करते हो, डेली का जो आपका टास्क है वो आपकी हॉबीज़ कहलाती हैं, ठीक है। और इंटरेस्ट है वो कि जो आप करना चाहते हो, आपको टाइम थोड़ा सा नहीं मिल पा रहा है, बट आपके मन में थॉट है कि करना चाहते हो आप, ठीक है। तो जो चीज़ करना चाहते हो भाई, जेन्युइन चीज़ों के बारे में बात करना, फेक चीज़ नहीं बता देना कि इसमें इंटरेस्ट है बट ये कर नहीं पा रहा हूँ, क्योंकि फिर वो आपसे उसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस पूछेंगे, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे फिर name of the active group, ठीक है, ड्यूरेशन ऑफ पार्टिसिपेशन, ठीक है। कोई अगर आपने एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में करी थी, आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट कोई था तो इफ़ एनी तो एनी, नहीं तो नो कर दो, चाहे आप डैश कर सकते हो, ठीक है। Position responsibility officer held in NCC scouting, आपने अगर कहीं किया है कभी स्पोर्ट्स टीम में कहीं कुछ रहे हो तो उसके बारे में यहाँ डिटेल्स आपने देनी है, नहीं है तो कोई बात नहीं, फिर इसको बढ़िया से ऐसे डैश करना और चल देना आगे। नेचर कमीशन परमानेंट कमीशन होगा, ठीक है। पीसी, सॉरी मैंने पीएम लिख दिया यहाँ पे, but it is PC commission, ठीक है। परमानेंट कमीशन पूरा लिखना है यहाँ पे। चॉइस ऑफ सर्विस आर्मी ही है आप लोगों के लिए सर्विस, एयरफोर्स नेवी नहीं जा सकते यहाँ से आप, तो आर्मी ही लिखना है आपने। नंबर ऑफ चांस अवेल्ड, ठीक है। आपने कितने बार अटेंड कर लिया है, पहली बार जा रहे हो तो डैश रहेगा, ठीक है। अगर दूसरी बार जा रहे हो तो यहाँ पे मेंशन करना है वन, ठीक है। वन के साथ नंबर भी लगा सकते हो, चाहे नंबर मिल लो चाहे वन ऐसे लिख लो, ठीक है। बट अगर वन लिख रहे हो तो साथ में मेंशन कर देना, नहीं तो डायरेक्ट आप वन लिख सकते हो वर्ड्स में, ठीक है। उसके बाद डिटेल ऑफ प्रीवियस इंटरव्यू, जिसकी SSB हुई थी अपने प्रीवियस इंटरव्यू के डिटेल्स के बारे में बता देगा। जितनी डिटेल याद है उतनी डिटेल आप यहाँ पे मेंशन कर दें। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आपको चेस्ट नंबर बैच नंबर सब याद होना चाहिए, ज़रूरी नहीं है ऐसा, ठीक है। तो जितनी चीज़ें याद होंगी उतनी चीज़ें आप यहाँ पे मेंशन कर देना। अभी चलते हैं हम अगले चीज़ के ऊपर। यहाँ पे अपने सिग्नेचर करोगे, यहाँ डेट डालोगे, कहानी ख़त्म। अब ये जो सर्विंग कैंडिडेट्स हैं ना, इनके ऊपर ये बहुत ही कम लोगों को पता होता है इसके बारे में, और ये चीज़ आपको जान लेना बहुत ही ज़रूरी है और इसको पक्का एक बार भरने की कोशिश करना है यार, भर के जाना है, ठीक है। यहाँ पे कैपिटल लेटर में अपना नाम लिखना है, विथ रैंक के साथ अपना नाम यहाँ पे आप लिखना है कैप्स में, ठीक है। Candidates batch and chest number, batch आपको वहाँ बता देगा ACC का ए ए समथिंग जो भी आपको बताया जाएगा, एंड चेस्ट नंबर जो भी आपको बताया जाएगा, जो भी रहेगा चेस्ट नंबर वो आप यहाँ पे मेंशन कर देंगे, जो आपको सेकंड टाइम चेस्ट नंबर मिलेगा। पर्सनल नंबर मतलब आपका army number, rank, medical category, shape one, date of birth जो है वो मेंशन करिए, यूनिट अपनी मेंशन करिए यहाँ पे, ठीक है। सर्विस रिकॉर्ड, अभी क्या है, rank, year of the appointment, name of the employment in the rank, ठीक है, और आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट इफ एनी, ठीक है। अभी रैंक में आपका क्या क्या रैंक, आप रिक्रूट से बने होंगे, ठीक है। रिक्रूट, रिक्रूट कब थे आप, ठीक है, रिक्रूट की ईयर आपने यहाँ पे बतानी है कि हाँ भाई 2015, 16, 13, 14 जो भी थे आप यहाँ पे रिक्रूट थे, ठीक है। Name of employment in the rank क्या करते थे वो बताना है यहाँ पे। आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट कुछ है तो वो लिखना है, तो डैश करना है, रिमार्क डैश करना है, ठीक है। अभी अगला जो था, अगला जो था, जैसे मान लीजिए आपको प्रमोशन हुआ होगा यहाँ पे, आप जो भी अपने सिपाही बने होंगे, ठीक है, तो सिपाही के बारे में बताइए कब सिपाही बने आप, क्या किया आपने उस ड्यूटी में। लांस नायक बने, लांस नायक के बारे में, हवलदार बने, हवलदार के बारे में तो चीज़ें बतानी है, ठीक है। अगर कोई डायरेक्ट हवलदार भर्ती है तो वो भी रिक्रूट रहा होगा, रिक्रूट के बाद ही हवलदारी आएगी, तो वो चीज़ें वहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है। अगर आप कहते हो कि सर मैं लांस नायक तभी नायक बन गया हूँ, स्पेस नहीं, तो यहाँ आप नीचे नायक करके लिख सकते हो। कुछ लाइन लाइन ऐसे कुछ खींचने की ज़रूरत नहीं है, बस जो चीज़ें हैं वहाँ पे एग्जैक्ट जगह पे भरते हुए आगे बढ़ जाओ, ठीक है।
अब इसके बाद रिकॉर्ड ऑफ ऑपरेशनल सर्विस, कहीं आपने ऑपरेशनल सर्विस में थे कहीं पे किस से किस टाइम तक, अगर अभी भी आप वहीं पे हो किसी ऑपरेशनल एरिया में तो यहाँ पे टिल डेट कर देना है। कोई आउटस्टैंडिंग अचीवमेंट है तो वो बताना है, अदरवाइज नथिंग, मूव ऑन, ठीक है। कोर्स अटेंड किया अगर आपने कोई आर्मी में, ठीक है, army navy air force school of instructions, ठीक है, तो उसके बारे में बताना है। ये नहीं कि अपनी आप एम आर के बारे में बता देना, जैसे किसी ने कमांडो कोर्स किया है, किसी ने C B R N cadre किया है, तो अगर किसी ने कोई ऐसी चीज़ें करी हैं तो उसको यहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है। रिजल्ट था अगर आपकी अल्फ़ा ग्रेडिंग वगैरह रही तो वो बताना है, किसी ने प्रोविज़न किया है पैरा के लिए तो वो मेंशन करना है, किसी ने एनर्जी में थे कोई तो उसके बारे में बताना। तो ये चीज़ें हैं आपकी सर्विस एंट्री का, ठीक है। इसका थोड़ा आपने क्या रखना है, ख्यालात रखने हैं और इसके बारे में पक्का करना है। ये फॉर्म पक्का भर लेना एक बार ट्राई करके, ठीक है। तो ये थी आपकी overall PIQ for the serving candidates, जो भी सर्व कर रहे हैं, जो अभी आगे ACC देने वाले हैं, SCO देने वाले हैं या फिर PCSL देने वाले हैं, उनके लिए ये फॉर्म है, ठीक है। ये मैं अपने चैनल पे भी पोस्ट करूँगा, वहाँ से आप इसको लेके भरिए पक्का एक बार, ठीक है। और यहाँ पे अपना आपने एक फ़ोटो पेस्ट कर देना है। ये आपसे तीन कॉपी यहाँ पे भरवाई जाती हैं, एक कॉपी आपके साइकोलॉजिस्ट के पास जाती है, एक कॉपी इंटरव्यूइंग ऑफिसर के पास, एक कॉपी जीटीओ के पास, ठीक है। तो इसको थोड़ा ख़राब नहीं करना है, इसलिए पहले से प्रैक्टिस करके जाइए, लिख के जाइए कि जो सारे डाटा है वो आपने सेम कॉपी पेस्ट कर देना है, ठीक है। आ, मैं यहाँ पे आपको ज़्यादा इंटरव्यू चीज़ें नहीं बता पा रहा हूँ, बिकॉज इसलिए नहीं बता पाऊँगा क्योंकि आप सब लिखोगे अपना अपना और सबकी अलग अलग चीज़ें होती हैं, तो क्वेश्चन उनके उस हिसाब से जनरेट होती हैं। सो अगर कोई अगेन मैं बता दे रहा हूँ इन्फॉर्मेशन के तौर पे, अगर कोई काउंसलिंग करवाना चाहता है अपनी SSB के रिगार्डिंग इंटरव्यू के या और भी पूरे साइकोलॉजिकल चीज़ों में कोई डाउट है तो आप यहाँ आ सकते हैं, ठीक है, और आपके जो भी डाउट्स हैं वो क्लियर कर दिए जाएंगे। सो अगर आपको भी मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। So once again thanks for watching my video. जय हिंद।